नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका current AFFAIRS में। आज दिनांक 24 जुलाई 2023 है। हम THE HINDU के, INDIAN EXPRESS के और अदर newspaper डिस्कस करेंगे और उनकी करंट न्यूज़ के साथ में static part, जो भी वहाँ पे कीवर्ड है न्यूज़ में, उसके static part को कवर करेंगे ताकि आपकी तैयारी एक इंटीग्रेटेड हो, current plus static. First news, first news parliament से रिलेटेड है कि parliament में कंटिन्यूसली लॉकजैम है क्योंकि अपोजिशन पार्टी और रूलिंग पार्टी दोनों पे है। अपोजिशन पार्टी चाह रही है कि प्राइम मिनिस्टर खुद स्टेटमेंट दे जो मणिपुर में इतना हिंसा और वायलेंस हो रहा है उसके ऊपर में, बट रूलिंग पार्टी कह रही है कि हम डिस्कशन के लिए तैयार हैं, लेकिन अपोजिशन हमेशा वॉकआउट कर रही है। तो यहाँ पे हमारे लिए parliament इंपॉर्टेंट होता है। हर बार प्री में एक ना एक क्वेश्चन parliament पे आता है। तो parliament ये कि पार्ट फाइव में आता है, आर्टिकल 79 टू 122। इसमें क्या लिखा हुआ है? इसमें लिखा है कि parliament में कि ऑर्गेनाइजेशन क्या होगा, कंपोजिशन कितनी होगी। जैसे दोनों हाउसेज में है, लोकसभा में 552 और राज्यसभा में 252 की स्ट्रेंथ है। क्या ड्यूरेशन होगी parliament के? जैसे तीन सेशन होते हैं, बजट सेशन, मानसून सेशन और विंटर सेशन। बी एम डब्ल्यू से मैंने आपको याद करवाया था ना, तो अभी मानसून सेशन चल रहा है। उसके बाद प्रोसीजर क्या फॉलो किए जाएंगे, जैसे रूल्स ऑफ प्रोसीजर है, कंडक्ट ऑफ बिजनेस है, जनरल पर्पज कमिटीज़ हैं, प्रिविलेज, पार्लियामेंट्री प्रिविलेज की बात की जाती है, जैसे आर्टिकल 105 में, अ, सेंट्रल लेवल पे और 191 में स्टेट लेवल पे जो लेजिस्लेचर उनके, अ, प्रिविलेज होते हैं, स्पेशल प्रिविलेज होते हैं। स्पेशली प्रिविलेज किससे रिलेटेड हैं कि उनको freedom of speech and expression है। 40 दिन से पे-, जब भी सेशन स्टार्ट होता है तो बिफोर 40 डेज और आफ्टर 40 डेज उनको अरेस्ट नहीं किया जा सकता। उनको न्यूज़ पब्लिश करने के स्पेशल प्रिविलेज होते हैं। किसी कोर्ट की प्रोसीडिंग में उनको नहीं बुलाया जा सकता जब parliament सेशन में होती है। और पावर ऑफ parliament, parliament की काफ़ी ज़्यादा पावर है। मतलब parliament सुप्रीम नहीं है इंडिया में, क्योंकि ब्रिटिश की parliament को सुप्रीम माना जाता है, इंडियन parliament सुप्रीम नहीं है क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन हमारा सुप्रीम है। बट फिर भी parliament के पास लेजिस्लेटिव पावर है, एग्जीक्यूटिव पावर है, फिनेंशियल पावर है, मतलब काफ़ी ज़्यादा पावर है। और जो हमारी लेजिस्लेचर है ये सिर्फ एक लॉ मेकिंग बॉडी नहीं है कि parliament का काम सिर्फ लॉ बनाना नहीं है, बल्कि पूरी जो डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल प्रोसेस है इंडिया की उसको कंट्रोल करना parliament की ड्यूटी में आता है। स्टेट लेवल पे इसको पार्ले-, अ, स्टेट लेजिस्लेचर बोलते हैं और सेंट्रल लेवल पे इसको parliament बोलते हैं। parliament का ओरिजिन देखा जाए तो हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 जो ब्रिटिश टाइम में आया था, उस टाइम पे एक बाई कैमरल बॉडी बनी थी, लोकसभा और राज्यसभा। उसी के प्रेसिडेंट को लेते हुए हमने ब्रिटिश से ये चीज़ अडॉप्ट किया था, parliamentary form of the government. और हमारे यहाँ भी बाई कैमरल है जिसमें दो हाउसेज हैं, अपर हाउस बोलते हैं राज्यसभा और लोअर हाउस को बोलते हैं लोकसभा। लोकसभा मतलब हाउस ऑफ द पीपल, ये लोगों को रिप्रेजेंट करती है, मतलब India as a whole Lok Sabha. और how upper house किसको रिप्रेजेंट करता है? अपर हाउस रिप्रेजेंट करता है स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी, स्पेशल रिप्रेजेंटेशन होती है जो राज्यसभा का शेड्यूल 4 में दिया हुआ है कि कितनी रिप्रेजेंटेशन और एलोकेशन ऑफ द सीट्स होगी पार्टिकुलर स्टेट्स में। और स्टेट के पास में फ्रीडम होती है या तो दो हाउस रखें अपने या यूनिकैमरल। आज के दिन सात नहीं छः स्टेट हैं जिनके पास में है, क्योंकि जम्मू कश्मीर 2019 के बाद जब आर्टिकल 370 रिवोक कर दिया था तब से यहाँ की अपर हाउस हटा दिया। अब उत्तर प्रदेश, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटका, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, ये स्टेट है जहाँ पे बाई कैमरल है, अदरवाइज सब में यूनिकैमरल, मतलब एक ही हाउस है। और आर्टिकल 79 में मेंशन कर रखा है लोकसभा और राज्यसभा कि यहाँ किसकी रिप्रेजेंटेशन होगी। और आगे बढ़ते हैं, कुछ और फैक्ट डिस्कस करते हैं parliament में। Parliament में कुछ स्पेसिफिक फंक्शन होते हैं, जैसे parliament के फंक्शन के लिए कोरम, मतलब मिनिमम नंबर कितने होने चाहिए, कितने एमपीज़ का वहाँ पे रहना ज़रूरी ताकि parliament अपना बिजनेस स्टार्ट करे। Parliament का बिजनेस क्या है? कोई भी लेजिस्लेशन बनाना है, कोई लॉ बनाना है, कोई डिस्कशन करना है, बजट पास करना है, या किसी मुद्दे पे कोई भी डेलिब्रेशन डिबेट करना है, उसी को करने के लिए मिनिमम कोरम की ज़रूरत होती है। और ये आर्टिकल 100 में दिया हुआ है कि 1/10 तो होना ही चाहिए total number of the member of the house. जैसे 250 है, यहाँ का 1/10 आप निकालोगे तो 25 मेंबर का होना बहुत ज़रूरी है एज ए कोरम। और कोरम नहीं होगा तो जो चेयरमैन या स्पीकर होता है वो उस टाइम पे उसको सेशन को एडजॉर्नमेंट कर सकता है। अब इसमें कुछ स्पेसिफिक चीज़ टूल्स हैं parliament की अकाउंटेबिलिटी इंश्योर करने के लिए, क्योंकि इंडिया में क्या है, executive is responsible to the Lok Sabha legislature, मतलब जो एग्जीक्यूटिव है वो लेजिस्लेचर जो बॉडी है उसके प्रति रिस्पॉन्सिबल है। तो वो कैसे रिस्पॉन्सिबल होगा? जब उनके पास में एमपीज के पास में पावर होगी कि मिनिस्टर से कोई क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो यहाँ पे तीन तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और क्वेश्चन हावर से ही नॉर्मली स्टार्ट होता है। जो parliament का ये जो भी प्रोसीडिंग स्टार्ट होती है, बिजनेस स्टार्ट होता है, वो क्वेश्चन आवर से स्टार्ट होता है, उसके फॉलोड बाई जीरो आवर होता है। तो क्वेश्चन आवर में तीन तरह के क्वेश्चन है, स्टार्ट क्वेश्चन, अनस्टार्ट क्वेश्चन और शॉर्ट नोटिस। स्टार्ट क्वेश्चन में एस्ट्रिक मार्क लगा होता है और ये ओरल आंसर ही दिया जाता है इसका, जब भी किसी से कोई क्वेश्चन पूछा गया पब्लिक इंपॉर्टेंस से रिलेटेड। फॉर एग्जांपल मणिपुर मुद्दे पे ही कोई बात करें तो अगर स्टार्ट क्वेश्चन होगा तो उस पर कोई मिनिस्टर को जवाब देना पड़ेगा, ओरल देना पड़ेगा, और इसमें जो पूछने वाला है वो सप्लीमेंट्री क्वेश्चन भी पूछ सकता है। सप्लीमेंट्री क्वेश्चन का भी हमारा हिस्टोरिकल रिलीवेंस है। 1891 का जो एक्ट था ड्यूरिंग ब्रिटिश टाइम, उस टाइम पे सप्लीमेंट्री क्वेश्चन को पूछने की इजाज़त नहीं थी, जबकि 1909 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जिसको मोरले मिंटो बोलते हैं, उस टाइम पे सप्लीमेंट्री क्वेश्चन पूछ सकते थे। नेक्स्ट आते हैं अनस्टार्ड क्वेश्चन। अनस्टार्ड क्वेश्चन को होते हैं जो कि ये ओरल नहीं होते, रिटर्न में देने होते हैं, और इसके लिए 15 दिन का नोटिस देना पड़ता है और उसके बाद कोई सप्लीमेंट्री क्वेश्चन नहीं पूछा जा सकता। तो दोनों में डिफरेंस आपको क्लियर होना चाहिए। लास्ट आता है शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन की। बहुत ही शॉर्ट नोटिस पे कोई क्वेश्चन हो पब्लिक इंपॉर्टेंस के मुद्दे पर, तो उसके लिए क्या होगा, और ये भी एक ओरली दिया जाता है, उसको 10 दिन पहले नोटिस देना पड़ता है जो भी शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन पूछना चाह रहा है। और ये डिपेंड करता है स्पीकर पे, वो डिसाइड करेगा कि ये जो आपने क्वेश्चन पूछा शॉर्ट नोटिस का, ये अर्जेंट नेचर है या इसको और डिले किया जा सकता है। तो ये हमने कुछ एक बेसिक फैक्ट parliament के बारे में डिस्कस किए। जब भी दोबारा parliament न्यूज़ में होगी तो हम इसको और डीप से डिस्कस करेंगे ताकि आपका जो बेसिक कंसेप्ट है वो भी अच्छे से तैयार हो जाए।
नेक्स्ट न्यूज़ चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ एनएसजी के बारे में। एनएसजी क्या नेशनल सिक्योरिटी गार्ड है। इसने विजिट किया है जबकि ब्लास्ट रेस्टोरेंट शिमला में कोई ब्लास्ट हो गया सिलेंडर फटने से, तो वहाँ पे इनकी special post blast investigation, post blast investigation क्या होता है, जब भी कोई ब्लास्ट होता है तो उसकी इन्वेस्टिगेशन की जाती है कि किस तरह का एक्सप्लोसिव, जैसे आरडीएक्स यूज़ किया गया है, टीएनटी यूज़ किया गया है या पीटीएन, ये एक्सप्लोसिव के नाम है डिफरेंट टाइप से। जैसे कि पुलवामा अटैक में जिसमें सीआरपीएफ के जवान शहीद हुए वहाँ पे आरडीएक्स यूज़ किया था, बहुत खतरनाक एक्सप्लोसिव है जिसका, अ, इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा होती है। तो ये टीम भी वहाँ पे गई थी कि इन्वेस्टिगेशन करने की कोई और एक्सप्लोसिव तो नहीं था, लेकिन बाद में पता चला कि एलपीजी का सिलेंडर फटा था और कोई एक्सप्लोसिव उसमें नहीं था। तो हमारे लिए यहाँ पे एनएसजी इंपॉर्टेंट हो जाती है। एनएसजी क्या नेशनल सिक्योरिटी गार्ड, ये one of the central armed police force है। और 1984 में जब ऑपरेशन ब्लू स्टार हुआ था, ब्लू स्टार क्या था, जब गोल्डन टेम्पल में इंडियन आर्मी की एंट्री की थी, क्योंकि उस टाइम पे खालिस्तान मूवमेंट चल रहा था पंजाब में, तो बहुत ज़्यादा टेररिज्म स्प्रेड हो गया था। तो इंडियन आर्मी ने गोल्डन टेम्पल में ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाया था और उसके बाद उन टेररिस्ट को वहाँ से खदेड़ा था। तो उसके वेक में 1986 में 16 सितंबर 1986 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक्ट पास किया था और नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का उद्घाटन किया था। इसका पर्पज़ क्या है? काउंटर टेररिज्म। जहाँ भी कंट्री में कोई टेररिस्ट अटैक होगा तो एनएसजी सबसे फर्स्ट रिस्पॉन्डर होती है, क्योंकि ये नेशनल एक फेडरल कॉन्टीजेंट फोर्स है। उसके बाद काउंटर हाईजैक, आपने आई सी एट वन फोर के बारे में सुना होगा, आई सी एट वन फोर जो कि हाईजैक की गई थी पाकिस्तानी टेररिस्ट के द्वारा, तो उस टाइप की जो एक्टिविटी होंगी उसमें भी एनएसजी रिस्पॉन्ड करता है। इसके साथ साथ और कौन कौन सी सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स है, जैसे एसएसबी है, सीमा सुरक्षा बल, ये नेपाल और भूटान बॉर्डर को बॉर्डर सिक्योरिटी प्रोवाइड करती है। नेक्स्ट है बीएसएफ, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, ये पाकिस्तान एंड बांग्लादेश को सिक्योरिटी प्रोवाइड करती है। नेक्स्ट है CISF, central industrial security force, ये जितनी भी इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी है इंडिया में, या कोई मेट्रो है या सेंसिटिव एयरपोर्ट्स, आपने देखा होगा एयरपोर्ट्स पे सीआईएसएफ सिक्योरिटी प्रोवाइड करती है। नेक्स्ट है CRPF, central reserve police force, ये जितने भी लॉ एंड ऑर्डर है, internal, internal law and order वाली होगी, लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म वाली होगी, जे एंड के में होगी, नॉर्थ ईस्ट में होगी, कंडक्टिंग इलेक्शन, वीआईपी सिक्योरिटी, इन सब में सीआरपीएफ का मैंडेट है। नेक्स्ट आती है असम राइफल, जो कि बहुत न्यूज़ में है, कल परसों भी हमने उसके ऊपर डिस्कस किया था। असम राइफल ने डिफेमेशन केस फाइल किया था किसी, अ, वहाँ पे, अ, असम में कोई ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट है उनके ऊपर कि आपने एलिगेशन लगाए गलत है। ये म्यांमार बॉर्डर को प्रोटेक्ट करती है। तो ये कुछ एक हमारी other central armed police forces हैं और ये सारी किसके अंडर में आती हैं, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर में आती हैं। इनका डिफरेंट मैंडेट है। चलते हैं आगे। नेक्स्ट न्यूज़, अ, रेडियो कॉलर से रिलेटेड है। थोड़े दिन पहले क्या हुआ था, अफ्रीका से हम लोग ने चीता लाए थे। चीता कहाँ पे? कूनो नेशनल पार्क। और कूनो नेशनल पार्क कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में। चीता री इंट्रोडक्शन प्रोग्राम है गवर्नमेंट का, जिसमें 50 चीता को इंडिया में वापस लाया जाएगा, क्योंकि 1952 में चीता एक्सटिंक्ट हो गए थे इंडिया में। कैसे एक्सटिंक्ट हुए? ब्रिटिशर्स ने बहुत ज़्यादा उस टाइम पे हंटिंग की थी। और इसमें एक होता है अपना इंडियन चीता, या उसको एशियाटिक बोल दो, एशियाटिक चीता, इसका स्टेटस है क्रिटिकली इंडेंजर्ड। और अफ्रीकन चीता है वल्नरेबल। अफ्रीकन चीता थोड़ा सा बड़ा होता है, और एशियाटिक चीता अभी इनका नेटिव होम सिर्फ ईरान है, बाकी जगह नहीं पाए जाते। लेकिन अफ्रीकन चीता इसके ऑल ओवर कॉन्टिनेंट में पाए जाते हैं। अफ्रीकन चीता के थोड़े से डार्क पैचेज भी होते हैं। कई बार क्या होता है, आपको कंपैरिजन में भी क्वेश्चन आ जाता है। तो चीता इंट्रोडक्शन में जब किया तो यहाँ पे रेडियो कॉलर लगाए जाते हैं। रेडियो कॉलर का क्या काम था कि जहाँ जहाँ पे चीता का मूवमेंट होगा उसको इस हैबिटाट में अक्लिमेटाइज करने के लिए यूज़ किया जाता है। लेकिन अभी एक्सपर्ट ने बताया कि उसके कारण ही इसकी गर्दन में इन्फेक्शन हो गया, जिसके कारण दो या तीन चीता की डेथ हो गई। और इसके इंट्रोडक्शन के बाद जितने भी बिग कैट्स हैं वो इंडिया में सारे हो जाएंगे। जैसे आपको पता है इंडिया टाइगर की इंडिया में सेवेंटी परसेंट से भी ज़्यादा पॉपुलेशन है, तो सिर्फ एक चीता है जो नहीं था उसको रीइंट्रोडक्शन, बट इसके कारण दिक्कत आ रही है इनको हैबिटेट में सेट होने के लिए। नेक्स्ट न्यूज़ चलते हैं। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने साइंटिफिक सर्वे स्टार्ट किया ज्ञानवापी मॉस्क। इसमें क्या हो रहा है कि हिंदू और मुस्लिम कम्युनिटी में आपस में पिटीशन फाइल की गई। ज्ञानवापी जो मस्जिद है उसके पास में काशी विश्वनाथ टेम्पल है, तो हिंदू लिटिगेंट का ये क्लेम है कि पहले यहाँ पे एक शिवलिंग था और हिंदू टेम्पल था, उसको तोड़ के इसको बनाया गया। तो उसी के लिए ASI को टास्क दिया कि आप साइंटिफिक स्टडी करो क्या वहाँ पे स्ट्रक्चर था कि नहीं। ASI का काम क्या है? ASI का काम है जितने भी हमारी कल्चरल हेरिटेज हैं जो नेशनल इंपॉर्टेंस की, उनको प्रोटेक्ट करना। एक A M S R archaeological जो कि एंसेंट रिमेन्स एक्ट है 1958 का, जो नेशनल इंपॉर्टेंस की है। कोई भी नई डिस्कवरी करनी है, जैसे कि राखी गढ़ी का है, राखी गढ़ी का पूरा जो हड़प्पा संस्कृति से बिलोंग करती है, तो उसकी पूरी एक्सकवेशन ASI ने की है। तो उसका प्रोटेक्शन करना नए रूल के हिसाब से हंड्रेड मीटर की डिस्टेंस अगर नेशनल इंपॉर्टेंस का कोई हेरिटेज है तो आप कोई कंस्ट्रक्शन नहीं कर सकते। टू हंड्रेड मीटर तक आप कुछ करोगे तो आपको परमिशन लेनी पड़ेगी। अब ASI के कुछ बेसिक बात कर लेते हैं। A archaeological survey of India 1861 से इसको फाउंड किया था अलेक्जेंडर कनिंघम ने। अलेक्जेंडर कनिंघम को फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी भी बोला जाता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बॉडी है, मतलब इसका static part भी इंपॉर्टेंट है और ये करंट न्यूज़ में है। और यहीं पे एक चीज़ और आई थी साथ में कि प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991, इसमें क्या है कि प्लेस ऑफ वर्शिप एक्ट में जब, अ, इसमें ये बताया गया था कि जो भी मॉस्क है, टेम्पल है या कोई और स्ट्रक्चर है, उनका जो स्टेटस 1947 में था वही रहेगा, उसको चेंज नहीं किया जाएगा। कुछ एग्जाम्पशन दी थी, जैसे अयोध्या राम मंदिर है उसको एग्जाम्पशन दी गई, या जिसके बारे में कोई डिस्प्यूट सेटल हो गया है अंडर प्रोसेस उनका एग्जाम्पशन है। तो ये वाला भी एक्ट काफ़ी बार इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि बहुत दिनों से न्यूज़ में है कि उसकी सैंक्टिटी को मेंटेन करने के लिए उसको डिस्टोर्ट या तोड़ा ना जाए, उसको वैसे के वैसे रखा जाए जिसका स्टेटस 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को था।
चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ पे। नेक्स्ट न्यूज़ भी काफ़ी बढ़िया इंडिया के अपने फॉरेन रिलेशन से बढ़िया है, जिसमें इंडिया ने एक कोरवेट मिसाइल, एक जहाज़ है नेवी का, इसका नाम है एन एस किरपान, वो वियतनाम की नेवी को दिया और वियतनाम के साथ में हमारे रिलेशन बहुत अच्छे हैं। ड्यूरिंग कोविड नाइन्टीन में हमने प्रोटेक्टेड इक्विपमेंट जो हेल्थ प्रोफेशनल उनके लिए लिए थे और अभी ये हमारा एक इंडियन ओशन रीजन में एक अच्छा इन्फ्लुएंस की बात है, क्योंकि इंडिया एक नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर है इंडियन ओशन में। तो ये I N S Kirpan काफ़ी फुल्ली फंक्शनल है, इसने कम से कम बत्तीस साल की सर्विस इंडियन नेवी में दी है, बट अभी भी ऑपरेशनल है, तो हमने वियतनाम को प्रोवाइड किया था। यहाँ पे दिखाता है कि हम एक बहुत ही स्ट्रेटजिक नेवी है जो not only अपनी सिक्योरिटी इंश्योर करती है बट जो अपने क्लोज नेबर हैं उनकी भी सिक्योरिटी है। तो इसको बता रहे हैं कि बहुत अच्छा ये हमारा प्रेफर्ड सिक्योरिटी पार्टनर को दर्शाता है, specially in the Indian Ocean region, क्योंकि वियतनाम के रिलेशन चाइना के साथ में अच्छे नहीं है, तो ऑब्वियसली हमें अपने इन नेबर्स के साथ में रिलेशन अच्छे होंगे तो हमारी इंटरनेशनल सिक्योर इंटरनेशनल रिलेशन बढ़िया होंगे। चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ पे। नेक्स्ट न्यूज़ सम्राट मिहिर भोज के स्टेचू को लेके काफ़ी कंट्रोवर्सी है। इसका हरियाणा में भी उद्घाटन हुआ था, तो काफ़ी एम एल एज ने ये गुजर और राजपूत दोनों कम्युनिटीज़ में आपस में इसके ऊपर कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, तो उसी को लेकर काफ़ी एम एल एज ने रिजाइन कर दिया। और थोड़े दिन पहले न्यूज़ में क्यों था कि जो यूपी के चीफ मिनिस्टर हैं श्री योगी आदित्यनाथ ने मिहिर भोज का एक स्टेचू बनाया था दादरी एक गौतम बुद्ध नगर में। क्यों क्यों इसमें न्यूज़ में था कि गुजर और राजपूत दो कम्युनिटी हैं, वो कह रही हैं कि ये हमारे एंसेस्टर थे। मतलब ये होता है ना कि आपकी लीनिएज क्या, आप कहाँ से ट्रेस करते हो इनमें। और ये अरब ट्रेल ट्रेवलर आए थे सुलेमान, सुलेमान ने बताया था कि मिहिर भोज उसी उसने यही था कि उसके कॉन्टेक्स्ट में एक गुज्जर या राजपूत था। अभी क्या हो गया कि जितनी चीज़ें हैं और ज़्यादा सब डिवाइडेड हो गई with in the caste, but उसने मेंशन किया था कि या तो गुर्जर था राजपूत था, और उन्होंने उसको डिस्क्राइब किया था, ये नाम थोड़ा सा डिस्टोर्टेड नाम है, बाद में जूजरा से ये गुर्जर हो गया। ये गुर्जर प्रतिहारा डायनेस्टी जो कि नाइन्थ सेंचुरी में थी, पाला प्रतिहारा राष्ट्रकूट, ये तीन डायनेस्टी जिनमें आपस में बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट थे। पाला थी ईस्टर्न पार्ट में, राष्ट्रकूटा सदर्न पार्ट में और प्रतिहारा नॉर्थ वेस्टर्न या वेस्टर्न पार्ट में। और उस टाइम पे इसका एम्पायर देखो मुल्तान से बंगाल और कश्मीर से नदन महाराष्ट्र, मतलब ऊपर वाला ऑलमोस्ट सारा एरिया कवर कर रखा था। और मिहिर भोज के टाइम कन्नौज इनकी कैपिटल थी। कन्नौज ही आपस में बैटल ग्राउंड था पालाज के बीच में, राष्ट्रकूटा के बीच में और गुर्जर प्रतिहारा में। और ये विष्णु के डिवोटी थे। ये कई बार डायरेक्ट स्टेटमेंट आती है, अगर इसमें शिव का लिख देंगे तो गलत हो जाएगा, इसलिए उन्होंने काफ़ी ऐसे टाइटल भी हैं। वराह, वराह अवतार आपने सुना होगा, विष्णु ने वराह रूप जब करते हैं तो उसको वराह बोलते हैं। दूसरा प्रभास, प्रभास तो बाहुबली मूवी का हीरो भी है ना, तो उसकी अचीवमेंट ये है कि जो ग्वालियर प्रशस्ति इंस्क्रिप्शन पे उसकी मिहिर भोज की अचीवमेंट भी मेंशन है। और थोड़ा मिहिर भोज के बारे में बेसिक पता करते हैं। जैसे कैपिटल मैंने बताई कन्नौज, कन्नौज को उस टाइम पे पंचाला भी बोला जाता था, जो आज के दिन उत्तर प्रदेश में है। और उसका बेटा था महेंद्र पाल वन, जो कि आठ सौ पिचासी से नौ सौ दस सी तक उसने रूल किया। मिहिर भोज को पाला और राष्ट्रकूटा दोनों ने डिफीट किया था, बाद में महेंद्र पाला ने इनको डिफीट किया था। और उसको किंग बोरा भी बोलते हैं, B U R A. Bora ये एक टर्म है जिसमें कि बहुत ज़्यादा पैसे वाला आदमी, और ये किसने कहा था? अल मसूदी। अल मसूदी भी अरब ट्रेवलर था। जैसे यहाँ पे अरब ट्रेवलर सुलेमान था ना, तो ये वाला बोरा इसको अल मसूदी ने कहा। और इसको उस टाइम पे ये बताया गया था कि जो बेस्ट कैवलरी थी इंडिया में वो प्रतिहारा किंगडम की थी। तो ये इसका बेसिक के बारे में हमने डिस्कस किया। चलते हैं नेक्स्ट न्यूज़ पे। नेक्स्ट न्यूज़ थोड़ी पुरानी है, बट आजकल क्या हो रहा है कि जैसे UPSC 2023 में काफ़ी चीज़ें पहले की स्कीम्स के बारे में पूछ लिया, तो मैंने सोचा कि कुछ ऐसा इंक्लूड करते हैं जो कि चीज़ काफ़ी न्यूज़ में है। एक गोल है गोइंग ऑनलाइन, ये ट्राइबल कम्युनिटीज़ को अपस्किल करने के लिए है। कैसे? जो भी वेब है, जैसे व्हाट्सएप हो गया और फेसबुक हो गया, इंस्टाग्राम हो गया, इन सब ऐप का इस्तेमाल करके इनको और ज़्यादा बिजनेस लर्निंग करना, एक डिजिटल इकोनॉमी की तरफ बढ़ावा देना। और इसमें जो लाइव सेशन हो गया वो डिफरेंट लैंग्वेज में, जैसे यहाँ पे एग्जांपल दिया कि नो लैंग्वेज में इनके मास्टर ट्रेनर तैयार करना, ताकि ये ऑनलाइन जाएंगे तो कैसे सेफ रहें, ताकि इनको कोई वहाँ पे एक्सप्लोइटेशन न करे, मिस इन्फॉर्मेशन, डिस इन्फॉर्मेशन, और कैसे एक डिजिटली गुड सिटीजन बने। और ये गोल 2.0, ये गोल 1.0 का ही सब पार्ट इनिशियल में यही था कि इसको लॉन्च किया गया, जिसमें 75% पार्टनरशिप ट्राइबल कम्युनिटी का था, ताकि उनको अपने जो भी थॉट्स, वर्ड्स डिजिटली कुछ बताना चाह रहे हैं उसमें और ज़्यादा हिस्सा लें। यहाँ पे इनको इंस्पायर करना था, इनको अपस्किल करना था, क्योंकि ट्राइबल कम्युनिटी क्या काफ़ी सेक्लूडेड है, तो उनको इनिशिएटिव देना ज़रूरी है। अब ट्राइबल के और बेसिक फैक्ट डिस्कस करते हैं कि इंडिया में नियर बाई 8% ट्राइबल पॉपुलेशन है और गवर्नमेंट ने बहुत ज़्यादा इनके लिए स्कीम्स लॉन्च कर रखी हैं, जैसे वन धन योजना स्कीम है, जिसमें जो ट्राइबल के क्लस्टर बनाए जाएंगे, एक क्लस्टर में 30 लोग रहेंगे। सेकंड एक पीएम जीवन जैव ईंधन योजना भी इनके लिए है। एक एकलव्य मॉडल स्कीम है, एकलव्य मॉडल स्कूल, जहाँ पे स्पेशली ट्राइबल के लिए एक टेक फॉर ट्राइबल है, मतलब टेक्नोलॉजी फॉर ट्राइबल। एक ट्राइफेड बॉडी है मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल के अंडर में। ट्राइफेड बॉडी ने एक M S P for M F P, ये क्या है? एम एस पी जो मिनिमम सपोर्ट प्राइस है वो किसके लिए? माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस के लिए। जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस होते हैं, तेंदू पत्ता हो गया, शहद हो गया, इस टाइप के आइटम जिससे कि वन को कोई नुकसान नहीं होता और ये अपना गुजारा कर सकते हैं। एक वन बंधु, वन बंधु कल्याण योजना भी सरकार ने स्टार्ट की। वन बंधु मतलब जंगल में रहने वाले ट्राइबल। ये एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है जो 2014 में लॉन्च की थी। ये ट्राइबल के होलिस्टिक डेवलपमेंट को ध्यान में रखते हुए लॉन्च की गई थी। उसके बाद ट्राइबल से रिलेटेड एक टर्म आती P V T G, particularly vulnerable tribal group. 1975 में क्या हुआ, गवर्नमेंट ने एक देवार कमीशन पढ़ाया था कि ट्राइबल के अंदर भी कुछ एक पार्टिकुलर कम्युनिटी है जो और ज़्यादा वल्नरेबल है, तो उन्होंने उस टाइम पे इसको पीटीजी बोला गया, लेकिन वर्ड बाद में पीवीटीजी बना दिया गया। और इसके लिए क्राइटेरिया था कि कोई प्री एग्रीकल्चर स्टेटस हो, लो लिटरेसी हो, इनकी पॉपुलेशन स्टेगनेंट हो, इकोनॉमिकली बैकवर्ड हो, काफ़ी हॉस्टाइल सिचुएशन में रह रहे हो, तो ये उसके लिए क्राइटेरिया रखा था। और ये मैक्सिमम कितनी है, 75 पीवीटीजी हैं, ज़्यादा नहीं है। और उड़ीसा स्टेट है जिसमें सबसे ज़्यादा पीवीटीजी, ये UPSC ने डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा था, 75 की जगह पे नंबर कुछ और ज़्यादा लिख दिया था। तो ये हमने ट्राइबल के ऊपर काफ़ी अच्छे डिटेल में डिस्कस किया। चलते हैं आगे। नेक्स्ट न्यूज़ भी थोड़ी सी पुरानी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की फाउंडेशनल लर्निंग स्टडी के ऊपर स्टडी करना चाह रहे हैं, क्योंकि थोड़े दिन पहले एक हमने NIPUN Bharat national initiative for proficiency in reading with understanding and numeracy, ये हमारे नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के साथ में कोहेरेंट है, जिसमें तीसरी क्लास के बच्चे हैं उनकी एबिलिटी चेक करनी पड़ी, ability to read write and perform, ताकि बेसिक जो न्यूमरेसी हैं, बेसिक नंबर्स हैं, कॉम्प्रिहेंशन पढ़ना है, ताकि उनकी लाइफ लॉन्ग लर्निंग अच्छे से बढ़े। और ये किसके साथ मैच हो रही है, sustainable development goal 4.1.1, sustainable development goal total 17 है, कल हमने डिस्कस किया था ना, तो उसमें से एस डी जी 4 है, वो एजुकेशन से रिलेटेड है। तो किसके साथ में हो रहा है ये, ये एन सी ई आर टी सभी स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी में कर रही है। और एक इन्होंने इस टाइप का कैंपेन लॉन्च किया था जिसमें 10,000 स्कूल के बच्चों को और 1 लाख स्टूडेंट जिसमें पार्टिसिपेट करेंगे, और ये 22 इंडियन लैंग्वेज में कॉम्प्रिहेंसिवली चेक करना है कि वो कितना पढ़ पा रहे हैं और कौन सी क्लास के बच्चे, ग्रेड 3 के बच्चे हैं। तो ये NIPUN BHARAT गोल ये आप अपने Mains में यूज़ कर सकते हो और प्री में भी डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है NIPUN BHARAT के ऊपर। चलते हैं आगे। नेक्स्ट काफ़ी इंपॉर्टेंट है CHAT GPT, जो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में आता है, आप डेली पर सुन रहे हो, काफ़ी लोग यूज़ भी करते हैं। तो CHAT GPT के थोड़े बेसिक जान लेते हैं, है क्या ये। एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का ही सबसेट है जो कि सैन फ्रांसिस्को की ओपन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने 2022 में इसको लॉन्च किया था। ये इस टाइप का एक ट्रेंड मॉडल है जो कि एक किस्म का बात करता है, मतलब जो भी डायलॉग्स हैं, फॉर्मेट हैं, आंसर पूछना है, उसके फॉलो अप क्वेश्चन पूछने हैं, कोई गलती होती है उसको एडमिट भी करता है, इनकरेक्ट चीज़ों को भी करेक्ट करता है और इनअप्रोप्रिएट रिक्वेस्ट उनको हटा देता है। एक टाइप का एक कन्वर्सेशन करता है हर एक टॉपिक के ऊपर। ऑल्दो इसने UPSC का prelim भी सोल्व करने की कोशिश की थी, बट बहुत ही बेकार रिजल्ट आया था, 24% क्वेश्चन ही कर पाया था। बट अभी इसकी एडवांस स्टेज आती जा रही है, जैसे हिस्ट्री, फिलोसफी, जितने सब्जेक्ट हैं उस पर और कंप्यूटर प्रोग्रामिंग पे भी अपने सजेशन देता रहता है। अभी न्यूज़ में क्यों था कि CHAT GPT four, G P T से एडवांस जी पी टी फोर आ गया, ये जनरेटिव प्रोग्राम ट्रांसफॉर्मेटिव कुछ इसका नाम है। ये भी एक लार्ज मल्टी मॉडल है जिसके, जिसमें ज़्यादा टेक्स्ट को ये कोड कर सकता है और इवन ये इमेज को भी एज ए इनपुट यूज़ कर रहा है, इसलिए इसको ज़्यादा। और जी पी टी फोर है, ये ह्यूमन लेवल के काफ़ी क्लोजर है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को हमने आज एडिटोरियल में डिस्कस किया था कि एआई है क्या। एआई बेसिकली वो है कि जो काम पहले ह्यूमन के द्वारा किए जाते थे वो आज के दिन मशीनों से किए जाते हैं। तो इसकी ह्यूमन लेवल परफॉर्मेंस है काफ़ी प्रोफेशन में, जैसे कि टैक्स रिलेटेड क्वेश्चन भी आंसर दे रही है, कोई मीटिंग शेड्यूल करनी है बिजी पीपल को, कोई क्रिएटिव राइटिंग स्टाइल करनी है। उसके बाद नियर बाई 25,000 वर्ड्स का ये हैंडल कर सकता है। और इसमें इतना कंटेंट है कि एक्सटेंडेड कन्वर्सेशन है, मतलब डिफरेंट टाइप के कन्वर्सेशन, जैसे इमेज को भी देख सकता है, एक्यूरेसी अच्छी है, इसको साइबर से सिक्योरिटी भी ज़्यादा है। तो ये हमने CHAT GPT और जीपीटी फोर के बारे में डिस्कस किया और ये था आज का हमारा current affair discussion. Thank you, thank you for watching.